गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चो हम लोगों ने अपना चैप्टर कम्प्लीट कर लिया था और लास्ट क्लास में आपकी जो मेन एक साइस बुक है उसके कोश्चन आंसर्स किये थे पेज नमबर 18 के उसमें 5 कोश्चन दिये थे और मैंने आपके साथ वो 5 कोश्चन डिसकस किये थे जिन बच्चों ने वो 5 कोश्चन अभी तक नहीं किये हैं वो बच्चे उस वीडियो को देखेंगे और उन कोश्चन आंसर्स को कम्प्लीट करेंगे अब आज हम लोग आपकी स्किल शीट वाली बुक की एक्साइज नंबर करेंगे पेस नंबर 5 और 6 पर तो आईए लेट्स गेट स्टार्टेड विड़ वर एक्साइजेज बच्चों पहली एक्साइज क्या है क्रोस द ओड वन आउट हमें फिगर दी है और हमें क्रोस करना है कि कौन जा ओड वन आउट है इन फिगर से तो पहले में क्या है पहले में हमारा नोट पैड है क्यों क्योंकि वो एक सौफ़वेर प्रोग्राम है और बाकी जित्ती भी आपको इमेज इस दी है जोइस टेक माउस प्रिंटर ये मॉडम ये सब क्या है ये सब हमारी हाडवेर्ज है और नोट पैड हमारा सौफ़वेर है इसलिए हमारा ओड वन आउट है B क्या है बच्चो B में भी हमारा Microsoft Office 2010 ओड वन आउट है क्यों क्योंकि वो हमारा सौफ़वेर है C में बच्चो क्या हमारा ओड वन आउट है C में हमारा odd one out CPU है क्यों CPU है? क्योंकि बाकी जितने भी दिये हुए है वो सब software programs है Microsoft 2007, 10 यह सब हमारे क्या है? PowerPoints, यह सब हमारे software है और CPU क्या है हमारा? CPU हमारा hardware है इसलिए हमने इसमें उसको cross one out किया है अब second exercise क्या दी है? हमें rearrange करने हैं letters को ताकि वो एक meaningful word बन पाए तो पहला क्या है? पहले का answer है system software क्या है? system software क्या spelling है? S-Y-S-T-E-M system S-O-F-T-W-A-R-E software B क्या है? hardware spelling क्या है? ह-A-R-D-W-A-R-E hardware C क्या है बच्चो? motherboard क्या spelling है? M-O-T-H-E-R mother B-O-A-R-D motherboard D क्या है बच्चो? D software है क्या spelling है? S-O-F-T-W-A-R-E software E क्या है बच्चो? hard disk क्या spelling है? H-A-R-D hard D-I-S-K hard disk F क्या है बच्चो? F है sound disk sound card क्या spelling है? S-O-U-N-D sound C-A-R-D sound card अब सभी बच्चे page number 6 खोलेंगे उसमें क्या एक size है? हमारी third state, whether, true or false हमें बताना है कौनसी statement true है? कौनसी statement false है? पहली क्या है? mouse and keyboard are examples of hardware true spelling क्या होती है? true की T-R-U-E true B क्या है? software is something you can feel and touch नहीं वो तो hardware होता है तो false spelling क्या है? F-A-L-S-E false C क्या है? the physical parts of computer are called hardware जो physical parts होते हैं computer के क्या हम उन्हें hardware बोलते हैं? हाँ तो true Microsoft word is an example of software true joystick is an example of software नहीं वो तो hardware है मुसको touch कर सकते feel कर सकते इसलिए false sound card is used to produce sound true sound card sound produce करती है हाँ इसलिए true अब फूर्थ क्या है? matching करनी है हमें pictures के साथ उनकी name को तो motherboard का क्या होगा? motherboard हमारी बनी है five number पे तो a का answer five compact disc का क्या है? four तो b का answer क्या होगया? four c का answer क्या है? modem का six d का बच्चो three ram e का क्या है बच्चो two hard disk और f क्या है हमारा wordpad software तो उसका answer क्या होगया? one हमने क्या किया? इसमें हमने pictures के साथ उनके names को matching करी है सभी बच्चे अपनी ये excise space number five और six की complete करेंगे में ते